वेलगम गाइज जेकलोन जोब चले में आपका बहुत वुश स्वागते सस्क्राइब किजिए जेकलोन जोब चैनल को और पाए रोजना बेस नर्सिंग इंट्रास एक्जाम के मल्टिपल चोईस क्यूशन इपोटेंट क्यूशन जो आपके इंट्रास एक्जाम के लिए तो यहां पर आपको दिया हुआ है राइबोसोम एकल जिल्ली नुकलस डबल मेंब्रान सेंट्रियोल विदाउट मेंब्रान या फिर प्रोसी सोमेस सिंगल मेंब्रान सही मिलान की के जोड़िक आपको चैन करना है क्यूशन तीन ओप्शन दे हुए है उनमें गल्थ मेच कि चाहि तो कौन सा ओप्शन है तो मैं प्रिदार यान की सेंट्रियो विदाउट मेंब्रान यहां पर क्या है से चैन Καιों-मिलान क्या वाओं ठीक है तो इसका रैट उसन आपका हो जाएगा कि तारख चैनर जल लिके बीना ठीक है ये ओसन हो जाएगा याद रखेंगे ना गाइज अगर याद नहीं रखते हो तो वीडियो को दो से तीन बार देख लिह ए करो आप के लिए कितनी मैंद करनी पड़ती है और लाइक भी इच्छे आ रहे तब भी इतनी मैंद हम करते है लाइक बहुत अच्छे आ रहे उनके अव्यडियो बनना मान लो और सस्क्राइबर भी आ रहे और है और baixo क्या आप शेयर करते है वीडियो科 में पता है जिनको इनकी जुरत है पहला कुछ ने अंडू में प्रवेश करने के लिए शुक्राणु को कोरो ना रेडियेटा और जोना पिलुषिडा में प्रवेश करना होता है जिसके आप उपता ही लेरे एक्स की इस कारे में मदद करता है लिए कोरो ना रेडियेटा और जोना पिलुषिडा विदध हैल पता है डाउड की बार कोरो ना रेडियेटा लेर रहोते है जोनां पिलुषिडा लेर होती है तो यह उप्षन आपके सामने देए हुए कि योनी की अमली प्रत एसेडिक लेयर और वेज़ाइन या फिर एंजाइम रिलीज वाई ओवम या फिर आपको सुक्रोंड दोरा इस्ट्राइफ जोनलाइसिन या फिर पर तो में उपसित अब देख लो यह उप्षन से आपको बह की सेक्राइड इन दे लेयर तो आपको रायट ओप्सन बताना इसका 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 आपका सुक्रोंड दोरा इस्ट्रावित जोना लाइसिन टीक है जोना लाइसिन रीज फ्रॉम देस्ट्रम अगला क्यूशन है हाँ सुक्रोंड दोरा इस्ट्रावित जोना लाइसिन मोस्ट इपोर्टेट क्यूशन है गाईच इसक यहां से तो कुशन बनता है बनता है हंड्रेड प्रसेंट निमन में से कौन से हार्मोन के बाद होने राजुद्रम का ततकाल कारण बनता है विद्ड्रॉवल औफ इस देडियुट इमिड्रियट और मेंस्ट्रू सब्सक्रावित यानि कि अस्ट्रों बनता है फिर फ्रस और याप अप का बनता है निमन में से कौन से हार्मोन के बाद होने पर ठीक है राजोंडरम का तत्तकाल कारण बनता है बहुत अच्छा है कुशन पूचीन बनते आपने इसका लगा देखाव इसका प्राउज्स क्रॉज्श ट्रॉन ठीक है क्या हो जाएगा प्रोज्स ट्रॉन क्यूं क्यों होगा-कैसे होगा सब नहीं पता है तुम्हें बता देता हूं माधा जिनतंतर यह सब को पता है सब जानते है यहां से खुशन आता है ऐता है यह आपको पता है औवेरीज में क्या होते है प्राद में पुट टक होते हैं ठीक है तो उन से क्या बनता है आपको पता है कारपस-लूटियम कारपस-albigan से सब vandaag सुनाएं ठीक है कारपस-लूटियम जो बनता है य다os किलर्ठ का वह क्या करता हो प्रोजेस्तों का सिग्रेसन करता है सिंपल सी बात है प्रोजे स्टोन का ठीक है करता रहता है यह कारपस लू टियम अब मानलो तो यहां पर यहां पर मान लो यूटरस में कोई सुख्रोंड नहीं आया विजाने से आएगा ठीक है अगर कोई स्प्रम नहीं आया और एक प्रॉटी लाइजेशन नहीं हुआ तो ऐसी कंडिशन में यह जो कार्पस लूटीम है यह कार्पस एल्विकेंस में बदल जाएगा स कोन करें वो तो बदल गया तो ऐसी कंडिशन में प्रोजेस्ट्रोंड की कमी हो गए और इस कमी के कारण ही आपके जो यूटरस की अंदर की एंडोमेट्रेम लेर है उसका ब्रेकडाउन होके ब्लेड के रूम में यूनिके तुरू बाहर आ जाता है जिसको मैस्ट्रूल की कमी ठीक है प्रोजेस्ट्रोंड की कमी ठीक है चलते हैं अच्छे सेक्स्विशन कर दिया में अगला कुसे ने हार्मोन जो केवल गरबाउस्ता के दोरान मेलाव में उत्पादित होते हैं धार मौन आजर ने चार ओप्षन देदे आपके सामने ऐस्ट्रोजन मानो कोरियोनिक गोनेड्रोफिन मानो प्लेसेंटल लेक्टोजल आ पका जो लेक्टोजन होता है अस्ट्रोजन प्रोजिस्ट्रोन या फिर आपका मानो प्लेसेंटल लेक्टोजन मानो कोरियोनिक गुनेडोट्रोपिन रिलेक्शन या फिर आपका मानो प्लेसेंटल लेक्टोजन मानो कोरियोनिक गुनेडोट्रोपिन थायरोक्साइन हार्मोन जो केवल ड्रिंक प्रेग्नेंसी लगा देवका टिक मानो प्लेशेंटल लेक्टोजन जलते आगे गलुकोज और एमिनो एशिड कहां पर अवसो शीत होते है गाइज गलुकोज एंडव्णीन एशिड आर रियव जर्बीद मैं आप से बोला ता न कल्यक्टिंग डग्ट यहा पिर डिशेन्टिंग डख्ट यहा पिर प्रोग्ग्ज lég्टिम्ट ट्यूप गलुकोज और एम्हेन कि चीड़ी का ऑप्सुर्शन का घर ये आपको एक्स सिस्टम में याद diplomacy आतनी है यह अफ्रोक टो टाएक ये सेंडिंग भ eld copper यहां पर आपका यूंशेब का है यह लेका लूप होता है फिर ऑसेंडिंग फिर डेसंडिंग अदियर सब्सेंडिंग होते थीक तो यहां रटिए उपर किसका रसना होता है है याँ पर किसका भी को प्रॉल्फ इसक्तूब availability- weiß यह जिगह आपको पता हुने जगे के और किसका अब जोर होता है क्योंकि कुछ इंचर बन सकते हैं यह बन सकते हैं यहां से भी यहां से भी और यह सब आपको आपके एक्स क्रेटरी सिस्टम वाले चेप्टर जिसने अच्छे से पढ़ा होगा वह तो इसको 100% करेगा ठीक ये छीज आपको पता होना ह100 पनता हरा और आपको सकता है कि है अबसके होके कुछा गया है कि गल्कॉज से कहां पर होता था नो लगा दियोगा तो गाई जिसका राइट उपस्ट आपका समय पास्थ सवाइच नलिकान के प्रॉक्जिमल ट्यूब में होता है ठीक इसका ग्लुकोज और एम्मिनो एसिट का उस्ट आपके प्रॉक्जिमल ट्यूब में होता है ऐसे कुशन बनते हैं अगला कुशन भी बहु मुझूद है तो तोड़ा से इसको एड़ेस्ट कर देते हैं एक कॉलम आपके लिए दिया गया है तो इसका राइट उसन क्या होगा गाई लॉंग है बट एजी है जो कुशन जद्दा लॉंग होता है ना वह उतना हीजी होता है क्योंकि उसने बहुत सारी इंपॉर्मिशन क्लियर करी दी किसका आपका सलकी सलॉल सलकी यह फह फिर सलल गनाकार उबस हो जाएक है उतने कि उसने अस्तंदारी में कार्पस जो स्लूटियम होता है का मुक्के कारे किस चीज का उतबदन करना है अभी पड़किया थे मैंने आपको पढ़ाए था इस ड्टू प्रड्यूसू तो आपको कार्पस लूटियम का पक्संड सबताना है को पर कि इस ऐफर कि इस ड्रो मॉक्संड करता है कि व्याइब लूटियम का विदल जाता है तो नश्चान का ले कम हो जाता है सबको पता है क्या सब्सक्राइब का इलक्ट्राफोर इसमें सबसे अधिक इस्तमाल क्या जैने वाला मैंट्रेक्स है जेल एलेक्ट्रोफोरेश एक्रोस पॉली एक्रिलोमैड सलपेट ब्रोमैड या फिर एसेडिम ब्रोमैड मॉस्ट कॉमनली यूज मैट्रिक्स इन जेल एलेक्ट्रोफोरेश लगा दे टिक तो चेकल देए गाईज एग्रस एग्रस का यूज होता है आपके इलेक्ट्रोफ फोरेसिस में ठीक है और गैज टिक पहले आप लगा है अगरो जिसे आपके प्रेक्टिस अच्ची हो ठीक है क्योंकि राइट अप्सन तो मैं बता है रहूं हो ऐसे साथ में आपके प्रेक्टिस हो जाए तो बढ़िया है ठीक है क्योंकि आपको पता है कि जितनी गलतियां आप यहां पर करोगे उससे ज़्यदा तो आप सीखी जाओगे बट वहां पर आपको गलतियां नहीं करने इंट्रास एक्जाम में वहां पर तो आपको सहए पे टिक लगाना है उर आपको पता ही है BC Narians का इसको कितना ज़्यादा है हर जगे डिमांड है और आने वाले समय में थोब ज़्यदा डिमांड बने की BC N browsing की ठीक है तो आप सही direction में जा रहे हों मैं हमें साब बोलते हो भीयेस नर्सिंग कर लिया तो कोई भिरुजगर रहेगा नहीं क्योंकि इसमें आपको थ्योरी नोलेज दी जाती है पलस ट्रेनिंग दी जाती है पलस चार साल में आपको डिगरी यानिकी complete graduation डिगरी दे दी जाती है कोई master डिगरी करने जुरत नहीं ये complete है चार साल में मामला लाइप सेटा तो बस आप तो नमबर लेके आजाओ यह आपसे मुई दे और जितनी मेनत आप करवा सको हमसे करवा सकते हो ठीक है बट आपके लाइक सस्क्राइबर आते रहेंगे तो हम वैसे ही आपको जदस जदा वीडियो देने का प्रेतन करेंगे अगल इन कोक्रोज में या पिर स्नायल में या फिर आपके पहले टिपस में या फिकोग में किसमें देखा गया है यह कुशन आपके टॉल एंसी आर्टी से लिया गया है बार वी की हाई सेगेंटर के जो बुक है ना वहां से आपने टिक लगा दिया होगा सो इसका राइट ओप्शन हो जाएगा आपका पिकोग मोर में की जदा तर यह पक्षियों में देखने को मिलता है यह इस परकार का जेड़ जेड़ डवी जेड़ अगला क्यूशन है और आपके बेस नर्सिंग इंट्रास एक्जाम में जदा और टॉल्ट से क्यूशन बनते हैं पीजिक्स कमिंस्ट्री बायलोजी से बार से कुशन आते हैं ठीक है अगला क्यूशन है लेस्ट सेगिंट के साथ मिलान सुची पस्ट और सुची के नीचे देगे कोड़ का सही उत्राब को चेन करना है तो यहां पर दिया हुआ है सुच पर दिया हुआ है तो आपको सब्सक्राइब आपके सामने दिये हुए यह देखिए एडिस कर देते हैं इसको इसको गाइज जरम प्लाजमा थियोरी किस्के जाएगा किसने दीती जरम प्लाजमा थियोरी पर है और आपको सेगिंटे इंटेंट इस औप दे एकड क्रैक्टर किसने दिया था जीन वेटर लेमार्क ने और Mutation Huger Duration तो simple सी बात है आपका रायटर सुन क्या होगा ABC में आपका क्या होना चाहिए 412 ये रायटर सुन हो जाएगा आपका ये वाला ठीक है check now ABC 412 बिल्कुल सही है ये इसका रायटर सुन हो जाएगा ये देख लो क्यानी कि A में 4 जाएगा और B में 1 और C में 2 कितना अच्छा सुवाल था और BASNAR SING के तो स्कोप इतनी जादा है गाइज क्या बता हूँ आपको हर सेक्टर में स्कोप है गाइज टीचिंग सेक्टर में देख लो आप मेडिकल सेक्टर में देख लो आप मिलेटरी में देख लो आप जहां देखो जहें इसको फिर क्या करें इसको इतना है बताने पता है थक जाए चलते आगे को अगला कुछन आपको नेमने में से कौन सा कतन सत्ते है गाइज फाइनल गरंती की ओपस्टी वरत वाचा में होती है निकि आप इंग्लिस का सारा ले सकते हो इंदी समझ में ने आते हो तो पीने ग्लेंट की एक्टोडरमल इन ओरिजिनल अल्फ्रेड गिलमेन ने सी ए एमपी की भूमीका की कोच की ऐस्टोजन और ऑक्सिटोक्सिन हार्मोन का अस्टन करेंतियों पर प्रवाव में सह करेता होती है पस्ट सेगिंड थर्ड फॉर राइट ओप्सन आपको बात आना जी कूशन पढ़लो समझ लो आराम से आंसर दो इक्साइट नहीं होना है तो गयज इसका राइट ओ सुन जाएगा आपका पस्ट थर्ड यानि कि आपका पस्ट और थर्ड इसका राइट ओ सुन हो जाएगा कितना एज़ी है चलते आगे गोर और गयज चैनल से सब्सक्राइब नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि रोज जन आपको मल्टिपल चोईश कूशन मिलते रहे एपोटेंट कूशन अगला कूशन आपका एप्लाजमिड यहां पर ओप्सिन दिये वे परति करते नहीं कर सकता सब्सक्राइब करते नहीं कर सकते सब्सक्राइब नहीं क्रमसॉमिड परति करते कर सकते हैं की केंड रेप्लिकेट इंडेपेडेंटली अगला कुछ उसने कि डार्विन द्वारा ओरिजन ओप इस प्रग में प्रकासित किया गया था ओरिजन ओप इस प्रशिज बाइड डार्विन वाज पप्लिशेड इन विच एर 1869, 1879, 1849, 1859 सही पे टिक लगा दू गाईज कितने किसन आपके सही जाते हैं कमेंट में बता दिया करो और वीडियो को कम से कम दो से तीन बार देखा करो ताकि आपका सेलेक्शन हो जाए सो इसका राइट उसन हो जाएगा गाईज, 1859 ठीक है और जो इस टूडेंट इस वीडियो को दो से तीन बार देखते हैं अपना टाइम टेबिल से टिक लिया करो कि 5 दिन बाद वापिस ये वीडियो देखनी है ताकि रिविजन हो जाए और हमको याद हो जाए तो आप काई भिला होगा ठीक है अगला कुसन है मेगा कारोसाइड है मेगा कारोसाइड आर्द लिम्प में पाए गए फागोसाइड वह कोई सिकाई जो एंटिजनों के किलाप एंटिवोडि का उत्पदन करती है अस्ती मज्जाए की कोई सिकाई जो त्रोमोसाइड को जनम देती है या फिर कमफेक्ट हड़ी के उत्पक में लेम लेके रिक सिस्ता उनके बीच पहे जाने वाली कोई सिकाई मेगा कोरोसाइड के बारे में आपको बात आना है जी चार आप्शन आपके सामने है करें जिसका राइडर सुन जाएगा आपका हस्ती मज्जाए की कोई सिकाई जो त्रोमोसाइड को जनम देती है वह थे मेगा कारोसाइड है वह था ठीक है तो कितने क्यूशन आपके सही गए कितने क्यूशन आपके गल्द के आप बता सकते हैं और इससे भी ज़्यादा अगर आपको और क्यूशन चीए मल्टिपल चोईस क्यूशन तो हमारा जीक के MCQM के चैनल है तो उसको भी आप फोलो कर सकते हो ताकि आपको दोनों चैनल से फायदा हो जाए इससे भी और उससे भी तो जाई नीचे डिस्क्रिशन वी लिंक दिया हुआ है और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में मल्टिपल चोईस क्यूशन के साथ